हे वाईटीबीएस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों समर वेकेशंस आने ही वाले हैं, होली की भी छुट्टी आ रही है। ऐसे में आप लोग लगातार कमेंट कर रहे हैं कि हमें अप्रैल, मई और होली के फेस्टिवल की छुट्टियों के दौरान के पैकेज बताइए, क्योंकि बहुत ज़्यादा डिमांड रहती है समर वेकेशंस में घूमने फिरने की। चाहे आप फैमिली के साथ जाएं, फ्रेंड के साथ जाएं, आप कपल जाएं, तो ऐसी बहुत सारे रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए YTBHARAT पर मैं नवीन दुबे एक बार फिर से पैकेजेस की सीरीज स्टार्ट करने जा रहा हूं। एक एक करके आप इन पैकेजेस को देखिएगा अलग अलग डेस्टिनेशन के, और अगर बुक करवाना चाहते हैं तो वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में दिए गए इन ट्रैवल कंपनी के नंबर पर पहले कॉल करिए, सारी जानकारी हासिल कर लीजिए। और अगर आपको लगता है कि इनसे पैकेज बुक करवाना चाहिए, आप सेटिस्फाइड हैं, तो इनको बुक करवा लीजिएगा। मेरे चैनल पर जो भी ट्रैवल कंपनी आप देख रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट जेन्युइन है, आपकी मनी सेफ है और आप में से कई सारे viewers already in travel company के थ्रू पैकेजेस लेकर के जा चुके हैं और इंजॉय कर चुके हैं अपनी लाइफ के सबसे मेमोरेबल डे को। और आप भी अगर उनमें से एक बनना चाहते हैं तो इन पैकेज को जरूर आप बुक करवा सकते हैं। ये डिपेंड करता है केवल आपके ऊपर। आइए शुरू करते हैं इंडिया के सबसे फेवरेट डेस्टिनेशन Manali का आज आपको पैकेज बताने जा रहा हूं, जो कि समर के अंदर Manali one of the top most destination रहता है ट्रैवलर्स के अंदर, जो वो विजिट करना चाहते हैं। तो आज आपको बताने जा रहा हूं Manali का फाइव नाइट सिक्स डेज का पैकेज। दिल्ली से लेकर के Kullu Manali आप पूरा विजिट करेंगे और विजिट करने के बाद आप वापस दिल्ली आ जाएंगे। टोटल ड्यूरेशन होने वाली है फाइव नाइट सिक्स डेज का और उसमें से थ्री नाइट आपकी Manali में बीतने वाली हैं। तो आइए शुरू करते हैं, एक एक करके आपको सबसे पहले जानकारी देना चालू कर देते हैं। इस पैकेज की वैलिडिटी होने वाली है पंद्रह अप्रैल से लेकर के दस जुलाई के बीच में, क्योंकि सीजन का टाइम होता है और सीजन के टाइम में मैं आपको बता देता हूं हमेशा पैकेजेस के रेट बढ़ जाते हैं। कई सारे व्यूअर ये कमेंट करके वीडियो पे डाल रहे हैं कि पैकेजेस के रेट क्यों बढ़ रहे हैं। तो दोस्तों मैं आपको पहले भी वीडियो में कई बार बता चुका हूं कि पैकेजेस के रेट इसलिए बढ़ते हैं क्योंकि सीजन में डिमांड बढ़ जाती है, सप्लाई कम हो जाती है और ऑटोमेटिकली जितनी भी वेंडर हैं Kullu Manali के या अदर डेस्टिनेशन के, वो पैकेजेस के रेट ऑटोमेटिकली बढ़ा देते हैं। तो जो आगे सप्लायर हैं ट्रैवल कंपनियां, उनको भी ये पैकेज के रेट आपको बढ़ा करके देने पड़ते हैं। तो ये है बेसिक वजह। अब आइए आपको मैं बताना चालू कर देता हूं। वैसे जो मैं आपको पैकेज बताने जा रहा हूं उसका रेट बहुत ही कम आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। उम्मीद करता हूं आपको ये बहुत बेस्ट रेट लगेगा। Number of person minimum requirement इस पैकेज को बुक करने की चार लोग, चार लोग अगर रहेंगे तो इस पैकेज को बुक करवा सकते हैं और अगर आप दो लोग भी हैं तो आप ट्रैवल कंपनी को कॉल करके इस पैकेज को बुक करवा सकते हैं। रेट में थोड़े बहुत बदलाव आपके आने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप दिल्ली से चलेंगे। लगभग आपकी साढ़े पाँच सौ किलोमीटर की जर्नी होती है और लगभग 11 से 12 घंटे का टाइम लग जाता है। दिल्ली से आपका जो पिकअप होगा वो आर के आश्रम मेट्रो स्टेशन से हो सकता है या आपका हो सकता है मजनू के टीले से। आपको बस पिकअप करेगी और बस पिकअप करके आपका बहुत ही सुहावना सफ़र होगा। दिल्ली से आप जाएंगे वाया चंडीगढ़ होते हुए, कुल्लू होते हुए Manali. इतना ज़बरदस्त सफ़र होता है बीच का कि आपको देख करके मज़ा ही आ जाएगा। और वॉल्वो बस जो आपको प्रोवाइड की जा रही है वो भी अच्छी कैटेगरी की प्रोवाइड कर रही है ये ट्रैवल कंपनी, जिसमें बहुत ही कंफर्ट आपको मिलेगा सीट्स के अंदर। अब आपको बता देता हूँ, लगभग 580 किलोमीटर की यात्रा आप करके अगले दिन पहुंचेंगे। लगभग आपका 7 से 10 बजे के बीच में जो भी आपका बस का पिकअप टाइम होगा। उसके बाद आपको Manali वॉल्वो बस स्टैंड से complimentary pickup and drop provide किया जा रहा है। कार पिकअप करेगी, होटल पे जाकर के आपको ड्रॉप करेगी। बस आपको इस जो भी आपको ड्राइवर का नंबर दिया जाएगा उससे संपर्क करना है और वो कॉल करके आपको पिकअप करके होटल पे ड्रॉप करेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, वहाँ पर जाकर के थोड़ी देर आराम करना है, फ्रेश होना है। फ्रेश होने के बाद आपकी local sight seeing tour start हो जाएगा। लगभग हाफ डे का लोकल साइट सीइंग टूर होता है। Manali माल रोड के लगभग ये होता है 5 किलोमीटर्स के दायरे में। इसमें आप क्या क्या कवर करेंगे वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। Club house, Hadimba temple, Van Vihar, Tibetan monastery, Tibetan temple, Vashisht temple, ऐसी जगहों पर आप जाएंगे। आप स्क्रीन पर भी डिस्क्रिप्शन देख रहे होंगे, मैं एक एक करके आपको सारा कुछ बता रहा हूँ, स्क्रीन पर भी दिखा रहा हूँ। तो ये हाफ डे का लोकल साइट सीइंग आपका बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है। और वन विहार के अंदर जाएंगे तो आपको बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटी करने को मिल जाएगी, जिप लाइनिंग मिल जाएगी और बहुत बहुत सारी एक्टिविटी हैं जो आप वन विहार में जा कर के इंजॉय कर सकते हैं। उसके बाद आपका नेक्स्ट आपको नेक्स्ट डे आपको मिलेगा Manali से सोलांग वैली जाने के लिए। सोलांग वैली में दोस्तों अगर आप अभी की बात करें मार्च में तो 22-23 मार्च को लगभग स्नोफॉल होने जा रही है और उसका असर लगभग 10 दिनों तक रहता है सोलांग वैली के अंदर। या हमटा पास में या अटल टनल पे अगर आप जाएंगे तो आपको स्नोफॉल अगर 22-23 मार्च को जाते हैं तो लाइव मिलेगी और नहीं जाते उसके बाद जाते हैं तो आपको वहाँ पर वो गिरी पड़ी मिलेगी अगर आप 22-23 से लेकर के लगभग 30 मार्च तक जा रहे हैं। और उसके बाद अगर आप स्पेसिफिकली गर्मियों की छुट्टियों में जा रहे हैं तो आपको मिलेगी केवल पड़ी हुई बर्फ़, वो मिलेगी आपको रोहतांग पास पर। और रोहतांग पास का पैकेज अगर आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आपको एडिशनल कॉस्ट पे करनी पड़ेगी क्योंकि उसका परमिट निकलवाना पड़ता है और बहुत सारे रेस्ट्रिक्शन होती हैं। तो आप ट्रैवल कंपनी से बात कर सकते हैं, थोड़ा सा पैकेज में आपके रेट्स में चेंज आएगा और वो आप बुकिंग करके रोहतांग पास घूम सकते हैं अगर आप स्नोफॉल पड़ी हुई देखना चाहते हैं तो। अब दोस्तों बात कर लेते हैं सोलांग वैली की। सोलांग वैली में जब आप जाएंगे तो बहुत सारी एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्टिविटी वहां पे आपको करने को मिल सकती है। सोलांग वैली अपने आप में जन्नत है, बहुत ही इंजॉयबल प्लेस है। पैराग्लाइडिंग भी कर सकते हैं, जिप लाइनिंग कर सकते हैं।
आप स्नो स्कूटर कर सकते हैं, एटीवी राइड कर सकते हैं अगर स्नोफॉल के दिनों में जा रहे हैं, वहाँ पर रोप वे है वो भी इंजॉय कर सकते हैं। बहुत सारी एडवेंचर एक्टिविटी होती हैं जिनको आप कर सकते हैं और इनको अगर आप देखना चाहते हैं बीस एडवेंचर एक्टिविटी के बारे में तो YTBHARAT channel पर जाकर के सर्च करिए, वहाँ पर आपको बहुत बहुत ज़बरदस्त वीडियो मिलेंगे। मैंने सोलांग वैली के ऊपर बताए हैं कि कैसे बीस एडवेंचर एक्टिविटी आप सोलांग वैली में जा करके कर सकते हैं। अब दोस्तों चलते हैं डे आपकी फोर की बात कर लेते हैं। डे फोर पर आप निकलेंगे Manali से, कुल्लू घूमेंगे और कुल्लू के बाद आप जाएंगे मणिकरण गुरुद्वारा। दोस्तों मणिकरण हमारे सिख भाइयों के लिए सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है पूरी दुनिया के अंदर। मणिकरण की यात्रा लगभग Manali के माल रोड से 80 किलोमीटर की होती है जाना और 80 किलोमीटर होता है आना। लेकिन Manali के रास्ते में जो आपकी पार्वती रिवर पड़ती है बहुत ही ज़बरदस्त होती है और कसोल का आउटर भी पड़ता है। वहाँ पर जाकर के आप बहुत ही सुंदर प्राकृतिक नज़ारों का लाभ उठा सकते हैं। जाकर के थोड़ी देर रुक करके फोटोग्राफ्स क्लिक करवा सकते हैं। हैंगिंग ब्रिज है, हैंगिंग ब्रिज से क्रॉस करके नीचे थोड़ा सा चले जाइए सावधानी पूर्वक, वहाँ पर, पर जाकर के फोटो आप क्लिक करवा सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप देख रहे होंगे। हर जितने भी दिन आप जाएंगे आ, सबसे पहले दिन को छोड़ करके उस दिन आपको ब्रेकफास्ट मिलेगा और डिनर की भी फैसिलिटी मिलने वाली है। उसके बाद डे फोर आपका ये कंप्लीट हो जाएगा कुल्लू और मणिकरण का। डे फाइव पर आप जाएंगे Manali से वापस आपका होने वाला है दिल्ली डिपार्चर। इसके लिए आपको क्या करना होगा, लगभग बारह बजे के आसपास आप चेकआउट कर लीजिए और चेकआउट करने के बाद आप खुद की कन्वेंस लेकर के जहां भी आपका होटल है आप जा सकते हैं माल रोड। माल रोड पर जाकर के आप लोकल शॉपिंग कर सकते हैं वहाँ की शॉप से और अपने फैमिली या फ्रेंड्स जो भी आप लेना चाहते हैं रिलेटिव के लिए आप गिफ्ट्स ले सकते हैं। गिफ्ट्स लेकर के आप जाइए और जा कर के आप लगभग पहुंच जाइएगा तीन बजे के आसपास वापस होटल में और होटल पहुंच करके आप वहां से अपनी पिकअप अरेंज करा लीजिए जो ड्रॉप कर देगी आपको वॉल्वो बस स्टैंड पे। वॉल्वो बस स्टैंड पहुंच करके आप अपनी गाड़ी पकड़ लीजिए और गाड़ी पकड़ करके वापस दिल्ली आ जाइए। दिल्ली आने के बाद अगर आप दिल्ली एनसीआर में रहते हैं तो वहाँ पे चले जाइए और बाकी अगर आप अदर स्टेट में रहते हैं तो उसके लिए ट्रेन या एयरपोर्ट जहाँ भी आप जाना चाहें वहाँ पर जा सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इस पैकेज की कॉस्ट के बारे में। तो पैकेज की कॉस्ट जैसे मैंने बताया बहुत ही नॉमिनल रखी गई है। समर पैकेज के नाम पर ये रेट बहुत ही कम है, छः हज़ार पाँच सौ रुपये केवल आपको एक व्यक्ति का पे करना है और फोर मिनिमम रिक्वायरमेंट है इसमें पर पर्सन की, और दो लोग जाते हैं तो उसके लिए आपको ट्रैवल कंपनी से बात करना होगा और बात करके थोड़े से एक्स्ट्रा रेट आपको पे करने पड़ेंगे, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। थ्री स्टार कैटेगरी के आपको इसके अंदर होटल प्रोवाइड किए जा रहे हैं। Hotel the Manali lodge, president hotel, country cottage, Himalayan cottage, ऐसे कुछ होटल के नाम मैं आपको बताने जा रहा हूँ या इससे सिमिलर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। वहाँ पर जाकर के आपका स्टे होने वाला है और क्या क्या कॉस्ट में इंक्लूड होने वाला है। अगर आप चार लोग हैं तो आपको चार लोगों की AC semi sleeper Volvo bus ticket मिलने वाली है। पिकअप ड्रॉप मिलेगा आपको Manali वॉल्वो बस स्टैंड से, थ्री नाइट का अकोमोडेशन मिलेगा आपको दो रूम के अंदर अलग अलग लोगों के लिए।
और वेलकम ड्रिंक ऑन अराइवल रहेगा। थ्री डे मॉर्निंग टी मिलेगा, थ्री ब्रेकफास्ट, थ्री डिनर मिलेगा, वन कैंडल लाइट डिनर मिलेगा, ten percent disco discount on laundry मिलेगा, complimentary use of recreation facility अगर है तो फ्री एंट्री ऑफ डिस्कोथिक, ये सब मिलेगा अगर आपको वहाँ पे होटल में फैसिलिटी अवेलेबल है तो। इसके बाद चलते हैं वन डे का हाफ डे का लोकल साइट सीइंग टूर मिलेगा इंडिविजुअल कार से, वन डे का full day sight seeing tour मिलेगा कुल्लू मणिकरण के लिए और one full day sight seeing tour मिलेगा सोलांग वैली का प्राइवेट कार से। सब कुछ आपकी फैसिलिटी पहले से अरेंज की गई है, तो इनको बुक कराने के लिए आप जा करके ट्रैवल कंपनी से संपर्क करिए और जा करके इन पैकेज को बुक करवा करके आप एंजॉय करिए। इससे जुड़े कोई भी सवाल रहते हैं तो वीडियो पर कमेंट करके आप पूछ सकते हैं और बुक करवाने के लिए ट्रैवल कंपनी को डायरेक्ट जाके कॉल करिए। मिलते हैं इस तरह के बहुत ही अगले इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, आपको नेक्स्ट पैकेज की जानकारी बताएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।